हेलो, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Jamia Millia Islamia के एंट्रेंस टेस्ट के रिजल्ट के बारे में बात करने जा रहे हैं। सबसे ज़्यादा बच्चों को डाउट है सेकंड लिस्ट कब आएगी, इंटरव्यू जो हुए हैं उन कैंडिडेट्स के रिजल्ट्स कब आएंगे, कैसे देखना है, ये सब हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले पॉइंट नंबर वन, जिन बच्चों के इंटरव्यू हो गए हैं, अब इंटरव्यू होने के कितने दिन बाद रिजल्ट आता है। तो जिस दिन इंटरव्यू आपका हो गया है आपको ध्यान रखना है उसके 15 टू 20 डेज़ बाद आपका एंट्रेंस टेस्ट का रिजल्ट आएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो जिस भी कोर्स का इंटरव्यू हो गया है या जिस कोर्स का इंटरव्यू होना अभी बाकी है, तो इंटरव्यू होने के बाद आपको वेट करना पड़ेगा, कम से कम आपको जो है 15 डेज़ का वेट करना पड़ेगा, उसके बाद आपका एंट्रेंस टेस्ट का रिजल्ट आएगा, ये आपको ध्यान रखना है। Point number second, second list कब आएगी? जब फर्स्ट लिस्ट आ गई है। आप लोगों को पता है कई सारी कोर्सेज के फर्स्ट लिस्ट के एडमिशन्स हो गए हैं। अब सेकंड लिस्ट क्या होता है? पहले क्या होता था कि जो फर्स्ट लिस्ट आती थी उसी में मेंशन होता था कि सेकंड लिस्ट कब आ रही है। लेकिन अभी अगर हम बात करें स्कूल के एडमिशन की, अगर आप देखेंगे जब फर्स्ट लिस्ट आई थी और सेकंड लिस्ट में काफ़ी ज़्यादा गैप हो गया था। लेकिन इसमें सबसे ज़रूरी क्या चीज़ आपको ध्यान रखनी है, आप देखेंगे एडमिशन्स के लिए आपको टाइम सिर्फ एक दिन का दिया जा रहा है। तो यानी जिस दिन लिस्ट आएगी उसके बाद आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं होगा एडमिशन्स के लिए। यानी अगर मान लीजिए आज लिस्ट आती है तो हो सकता है आपको कल या परसों दो तीन दिन में ही एडमिशन्स के लिए जाना हो और सिर्फ एक दिन दिया जाए। तो सबसे ज़रूरी है आपको अपडेट रहना अगर आप एडमिशन्स लेना चाहते हैं, और आपका अगर वेटिंग लिस्ट में नाम है तो आपको सबसे ज़्यादा अपडेट रहने की ज़रूरत है। सेम स्पॉट रजिस्ट्रेशन का है जिसमें डायरेक्ट एडमिशन होगा अगर आप एलिजिबल होंगे तो। तो आप एलिजिबल होंगे तो आपको ध्यान रखना है हर चीज़ के लिए बस अब लिमिटेड टाइम ही दिया जाना है। और रिजल्ट चेक करने के लिए उसके लिए आपको जामिया की साइट पर विजिट करना है, J M I C O E dot in site का Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। रिजल्ट का सेम प्रोसेस है जैसे चेक करते हैं, जस्ट एडमिशन रिजल्ट पे आपको क्लिक करना है, एडमिशन रिजल्ट पे क्लिक करेंगे इस तरीके से पेज आ जाएगा। उसके बाद आप कोर्स टाइप सेलेक्ट करना है, कोर्स नेम सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, एक कैप्चा फिल करके सर्च कर लेना है और आपका रिजल्ट आ जाएगा अगर सेकंड लिस्ट आई होगी तो। सेम रिजल्ट चेक करने का सेम प्रोसेस है, इंटरव्यू से जो कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे यहीं पर सारी चीज़ें यहीं पर आएगा, रिजल्ट से रिलेटेड आपका सारा अपडेट। Thank you.